So hello guys and welcome back to one new video. तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं iPad vs iPhone, कौन सा आपको लेना चाहिए 2023 में एंड कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा अगर आप गेमिंग करते हो, BGMI खेलते हो, PUBG खेलते हो, कोडैम खेलते हो, फ्री फायर खेलते हो। तो मैं आपको सब कुछ A to Z बता दूंगा इस वीडियो में और कम से कम टाइम में आपको बता दूंगा। तो ज्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना एंड बिल्कुल एंड तक देखना। एंड अभी स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि iPad कैसा रहेगा आपके लिए अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हो, BGMI PUBG के लिए लेना चाहते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं iPad के फायदे की एंड उसके बाद मैं इसके नुकसान भी बताऊंगा, मतलब कि गुड थिंग्स और बैड थिंग्स मैं बताने वाला हूं। तो जो सबसे पहले यहाँ पे गुड थिंग निकल के आती है तो वो है कि बिगर स्क्रीन। तो बिगर स्क्रीन रहेगी तो आप बहुत ही आराम से खेल पाओगे एंड बहुत ही बड़ा बड़ा दिखता है एंड काफी ज्यादा कंफर्टेबल भी होता है। लेकिन गाइस यहाँ पे कुछ लोगों के लिए iPad की बड़ी स्क्रीन प्रॉब्लम भी बन जाती है क्योंकि उनके हाथ छोटे होते हैं और वो फिर ठीक से गेमिंग नहीं कर पाते बिग स्क्रीन पे, यानी कि iPad पे। तो ये एक दिक्कत कई लोगों को फेस करने मिलती है और आपके साथ भी ये दिक्कत हो सकती है। तो अपने हाथ के हिसाब से iPad लेना जो कि आपके हाथ में बिल्कुल आराम से आ जाए गेमिंग करते टाइम। एंड गाइस अगर यहाँ पे आप iPad लेते हो तो आपको देखने मिलेगा iPad OS, यानी कि जैसे iPhone में देखने मिलता है iOS, वैसे ही iPad का iPad OS होता है एंड ये बिगर स्क्रीन के लिए होता है एंड काफी ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड भी होता है। तो अगर आपको कंटेंट क्रिएशन करना है, एडिटिंग करनी है एंड यूट्यूब करना है तो आप जरूर से iPad को ही ले सकते हो। एंड मैं भी iPad ही रिकमेंड करूंगा क्योंकि iPad में आप बहुत ही आराम से एडिटिंग कर पाओगे क्योंकि बड़ी स्क्रीन रहेगी। और अगर आपके पास लैपटॉप, PC ये सब नहीं है तब तो आपको बहुत ज्यादा फायदा हो जाएगा। और यहाँ पे हमको बैटरी भी काफी ज्यादा बड़ी देखने मिलती है iPad में iPhone के मुकाबले, और बैटरी हेल्थ का भी कोई चक्कर नहीं होता, तो बहुत ही आराम से आपकी बैटरी चलेगी सालों साल तक। और गाइस अभी बात कर लेते हैं कि इसके डिसएडवांटेजेस क्या है, यानी कि बैड थिंग्स क्या है, नुकसान क्या है। तो गाइस जो सबसे पहला नुकसान यहाँ पे निकल के आता है तो वो ये है कि आप कॉम्पिटिटिव गेम प्ले नहीं कर सकते iPad पे, यानी कि अगर आप BGMI के कॉम्पिटिटिव सिनेरियो में जाना चाहते हो तो आप कॉम्पिटिटिव नहीं खेल पाओगे, स्क्रिम्स वगैरह नहीं खेल पाओगे iPad से, क्योंकि यहाँ पे हमारे BGMI की कंपनी क्राफ्टन अलाउ नहीं करती है कि भाई आप iPad से गेमिंग करो कॉम्पिटिटिव में। और गाइस यहाँ पे एक और सबसे नेगेटिव चीज निकल के आती है जो कि है हेट। तो अगर आप iPad से खेलते हो तो आपको जरूर से हेट कमेंट्स बहुत ज्यादा आएंगे और आपको लोग कमेंट में ये सब बोल सकते हैं जो कि आपको स्क्रीन पे अभी दिख रहा है। एंड गाइस iPad gamers को बहुत ज्यादा हेट मिलती है BGMI community में। और अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हो, यानी कि यूट्यूबर बनना चाहते हो और iPad लेके बनना चाहते हो तो आपके लिए शुरुआत में बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगी क्योंकि इतने आपके अप्रिशिएट वाले कमेंट नहीं आएंगे जितने की हेट वाले कमेंट्स आएंगे कि भाई तू तो iPad पे खेलता है, तू तो ये है, तू तो वो है, तू तो ऐसा है, तू तो वैसा है। बट अगर आप एक नॉर्मल गेमर हो और आप आईपैड लेना चाहते हो और फिर गेमिंग करना चाहते हो BGMI PUBG कोडेम की, तो आप जरूर से BGMI के लिए ले सकते हो आईपैड एंड फिर लॉबी में आराम से आप धमाधम मचा सकते हो। तो गाइस ये सब थे हमारी आईपैड की कुछ बेसिक बातें और कुछ मेन बातें जो कि आपको जरूर से ध्यान रखनी पड़ेगी। एंड अभी बात कर लेते हैं आईफोन के बारे में कि आपको आईफोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए आईपैड के मुकाबले। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं आईफोन के गुड थिंग्स के बारे में, यानी कि फायदों के बारे में। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहला एडवांटेज जो निकल के आता है आईफोन का वो ये है कि आपको आईफोन से ज्यादा अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस किसी भी फोन में नहीं मिलेगा। और अगर आप नॉर्मल भी आईफोन चलाओगे तो आपको बहुत ही ज्यादा अलग फील आएगा एंड जितनी बार आप चलाओगे उतनी बार आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप नया आईफोन चला रहे हो। और सब चीजें इतने मक्खन यहाँ पे परफॉर्म होती है, मतलब कि आप कोई भी टास्क करोगे अपने आईफोन पे तो वो इतने मक्खन तरीके से होती है कि आप बिल्कुल फैन हो जाओगे एंड आपका हर साल मन करेगा कि आप एक नया आईफोन ले लो। और ये हर आईफोन गेमर को फेस करने मिलता है एंड मैं भी एक आईफोन गेमर हूँ तो मैंने भी ये फेस किया है। तो अगर आप एक आईफोन लेते हो आईपैड को हटा के तो आपको जरूर से बहुत ही ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। और गाइस यहाँ पे आईफोन के प्रोसेसर्स इतने ज्यादा फास्ट होते हैं तभी हमको काफी स्मूथ गेमिंग देखने मिलती है एंड बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड होते हैं आईफोन के प्रोसेसर्स एंड हर ऐप इतनी ज्यादा ऑप्टिमाइज होती है कि कभी भी हमको यहाँ पे शटर्स वगैरह देखने नहीं मिलते एंड बहुत रेयरली होता है कि हमको कभी कभार लैग देखने मिल जाए। और गाइस जो सबसे मेन चीज निकल के आती है आईफोन गेमर्स के लिए कि आप इससे कॉम्पिटिटिव भी खेल सकते हो, मतलब कि आप आराम से BGMI competitive खेल सकते हो एंड बहुत ही अलग लेवल पे जाके डोमिनेट कर सकते हो। और गाइस आपको कॉम्पिटिटिव में 1-2% ही प्रॉब्लम फेस करने मिल सकती है एंड आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो कि जितने भी बड़े बड़े ई स्पोर्ट्स प्लेयर है जैसे कि जोनाथन स्काउट, ये सब आईफोन में ही अपने BGMI PUBG के टूर्नामेंट्स खेलते हैं एंड यहाँ पे डोमिनेट करते हैं। और गाइस अगर आपको जानना हो कि कौन सा आईफोन बेस्ट है 2023 में आपके हिसाब से, तो आपको आई बटन पे एक वीडियो की लिंक आ रही होगी, वो वीडियो आप जरूर से देख सकते हो एंड आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा आईफोन लेना चाहिए 2023 में। एंड उस वीडियो में मैंने काफी ज्यादा अच्छे से बताया है कि आपको कौन सा आईफोन लेना चाहिए, तो आप जरूर से वो वीडियो को देख सकते हो। और अगर मैं अपने हिसाब से आपको सजेशन दूं कि आपको आईपैड लेना चाहिए या फिर आईफोन लेना चाहिए, तो मैं तो आपको यही बोलूंगा कि अगर आपको कॉम्पिटिटिव खेलना है यानी कि BGMI PUBG का कॉम्पिटिटिव खेलना है, उसके सिनेरियो में घुसना है, तो आपको जरूर से लेना चाहिए आईफोन एंड आपके लिए आईफोन ही बेस्ट रहेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको बनना है कंटेंट क्रिएटर, यूट्यूबर बनना है और आपको वीडियोस बनानी है, नॉर्मल खेलना है, तो आप जरूर से आईपैड ले सकते हो। लेकिन अगर आप यूट्यूब पे वीडियोस डालते हो और आपको नेगेटिव कमेंट्स आते हैं तो आपको जरूर से थोड़ा इग्नोर करना पड़ेगा एंड थोड़ा बहुत तो यहाँ पे सहना पड़ेगा आपको हेट को, तभी आप यूट्यूब पे ग्रो कर पाओगे एंड आगे बढ़ पाओगे। सो गाइस यही था आज की हमारी इस वाली वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल पर नए हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक वीडियो देखने के लिए thank you, शुक्रिया एंड बाय बाय।